जय हिंद साथियों, आप सभी का नमस्कार, स्वागत है आज के सत्र में। आज के सेशन में हम लोग पढ़ेंगे क्या जी, आपका संविधान, भारत का संविधान। भारत का संविधान का ये तीसरा क्लास है। आज के क्लास में हम लोग मूल अधिकार पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? आपका मूल अधिकार। ये एक क्लास में कंप्लीट नहीं होगा, इसके बाद इसका मूल अधिकार का आपका सेकंड पार्ट भी आएगा, सेकंड क्लास आएगा। अभी हम लोग इससे पहले एक और दो क्लास पढ़ चुके हैं संविधान के। इन एक और दो क्लास में क्या देखे, संविधान की प्रस्तावना देखे, संविधान की में भाग एक भाग दो देखे, आपका संघ राज्य क्षेत्र और नागरिकता। इन टॉपिक को आपका प्लेलिस्ट में डाला हुआ या डिस्क्रिप्शन में मैं इनका लिंक दे दूंगा, वहां पे जाके आप देख सकते हैं। ओके, तो अपन ज़्यादा बात ना करते क्वेश्चन नंबर पहले की तरफ चलते हैं। देखो, मूल अधिकार क्या बोल रहा है, पहला क्वेश्चन, अधिकारों को मूल अधिकार क्यों कहा जाता है? जो अधिकार है उसको मूल अधिकार क्यों कहा जाता है, ये क्वेश्चन है। तो पहली बात, सीधी बात, मूल अधिकार का ही परिभाषा पूछ रहा है। इनमें से चार ऑप्शन, पांच ऑप्शन दिए हैं, है ना। क्या है आपका, संविधान में उल्लेखित है इस कारण से, या प्रजातांत्रिक होता है, या तीसरा है लोक कल्याणकारी होता है, चौथा है व्यक्तित्व विकास के लिए आवश्यक होता है, पांचवा संसद इसके विरुद्ध कानून बना सकती है। इन सभी ऑप्शन में क्या सही होगा, क्या सही होगा जी? देखो, नहीं जानते हो ना पर भी एक दो तो लगा सकते हो। जैसे यह संविधान में उल्लेखित होता है, सीधी बात है, मूल अधिकार हमको जब भाग तीन बता रहा है कि भाग तीन में मूल अधिकार है, तो सीधी बात संविधान में उल्लेखित मतलब लिखा हुआ है, तो एक किसमें किसमें है, इसमें नहीं है, डी में तो डी को हटा दिए, ठीक, तीन ऑप्शन बचा अपने पास। यह प्रजातांत्रिक होता है क्या, चलो इसको अभी नहीं जान रहे तो थोड़ा सा छोड़ते हैं। यह लोक कल्याणकारी होता है क्या, लोक कल्याणकारी थोड़ा सा नहीं समझ में आ रहा, जिनके लिए नहीं है उसकी बात है ना। यह व्यक्तित्व विकास के लिए आवश्यक है, जी हाँ, क्योंकि मूल अधिकार मतलब आपके जो अधिकार हैं उसके विकास के लिए आवश्यक है क्या, आवश्यक है, इसलिए ये चौथा सही है। तो ऑप्शन में देखो चौथा कहाँ है, कहीं पे है क्या, एक और चौथा ये सी ऑप्शन में दिख रहा है, बाकी में तो है ही नहीं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक, बाकी देखने की जरूरत नहीं क्योंकि एक और दो मिल रहा है। तो इसका मेन आंसर क्या क्या है आपका उत्तर देखा जाए तो यह संविधान में उल्लेखित है। दूसरी बात, यह व्यक्तित्व विकास के लिए आवश्यक होता है, यह संसद इसके विरुद्ध कानून नहीं बना सकती, जो संसद है इसके विरुद्ध कानून नहीं बना सकती। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक, तो ये है मूल अधिकार क्यों कहा जाता है। अब मूल अधिकार जो है किसी भी देश के जो नागरिक हैं, जैसे हम हैं, हम नागरिक हैं, हमारे ये भारत देश है, इस भारत देश के हम लोग क्या हैं जी, नागरिक हैं, है ना। इस भारत देश में हम लोग छत्तीसगढ़, यहाँ पे हम लोग बसे हुए हैं। तो जो पूरे भारत देश के नागरिक हैं, जिनकी राजनीतिक, आध्यात्मिक, भौतिक विकास के लिए मौलिक अधिकार होता है। किनके लिए? इनकी राजनीतिक के लिए, आध्यात्मिक के लिए और बौद्धिक विकास के लिए ये मौलिक अधिकार होता है। एक परिभाषा मोटा मोटा समझना है।
ये किन के लिए? राजनीतिक, आध्यात्मिक, बौद्धिक विकास के लिए क्या होता है, ये जरूरी होता है। इसका आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड है। क्वेश्चन सेकंड है, भारतीयों को कुल कितने मौलिक अधिकार प्राप्त हैं? जो भारतीय हैं उनको कुल कितने मौलिक अधिकार प्राप्त हैं? कितने मौलिक अधिकार प्राप्त हैं जी? अभी अभी अपडेट में देखा जाए तो कितने मौलिक अधिकार हैं भारतीयों को, कितने मौलिक अधिकार प्राप्त हैं? आंसर बताइए। अगर नहीं जानते पर भी कोशिश कीजिए। टोटल छह मौलिक अधिकार प्राप्त है। कितने? छह। ठीक है, पहले था सात मौलिक अधिकार थे। कितना आपका? सात मौलिक अधिकार था पहले, ठीक। लेकिन जो सातवां मौलिक अधिकार था उसको चौवालीसवां संविधान संशोधन, याद रखेंगे ना, पूछा जाता है, उन्नीस सौ अठहत्तर में जो चौवालीसवां संविधान संशोधन, सातवां कौन था आपका? संपत्ति का अधिकार। कौन सा जी? आपका जो संपत्ति का अधिकार है उसको समाप्त कर दिया, उसको समाप्त कर दिया और इस अधिकार को अनुच्छेद तीन सौ का में शामिल कर दिया गया, संपत्ति के अधिकार को। तो सातवां कौन था आपका? संपत्ति कर दीजिए, समाप्त कर दिया। तो अभी टोटल कितने? छह आपके, छह आपके मौलिक अधिकार है। अब देखो छह मौलिक अधिकार, तो छह मौलिक अधिकार को हमको जानना भी बहुत जरूरी है। कहीं पे पेज है, चलो यहाँ पे बताते हैं जो छह मौलिक अधिकार हैं वो कौन कौन से हैं। पहला देखो, छह मौलिक अधिकार मैं आपको बता रहा हूँ, थोड़ा समझना। देखो अगर जो वीडियो देख रहे हैं ना, ईयरफोन लगा के देखिए, कोशिश अपने से करूंगा कि सारी की सारी चीज़ें यहीं पे याद कराऊं। देखो मौलिक अधिकार क्या पढ़ रहे हैं, मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार में पहला अधिकार है आपका समानता का अधिकार। क्या है जी आपका? समानता का अधिकार। यहाँ पे दूसरा अधिकार है आपका स्वतंत्रता का अधिकार। कौन सा है आपका? स्वतंत्रता का अधिकार है। दूसरा स्वतंत्रता का अधिकार है, ठीक। उसके बाद स्वतंत्रता का अधिकार के बाद क्या है आपका, क्या है जी? सांस्कृतिक एवं शिक्षा का अधिकार है। क्या है आपका? सांस्कृतिक व सांस्कृतिक व शिक्षा का अधिकार। बाकी आप लोग लिखते जाना, मैं मेन मेन को लिख रहा हूँ। शिक्षा का अधिकार। फिर संपत्ति का अधिकार आपको पता है क्या कर दिया गया है, समाप्त कर दिया गया है। फिर उसके बाद आपका शोषण का अधिकार, क्या है? शोषण का, शोषण के विरुद्ध अधिकार। फिर आपका धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार बताया, धार्मिक स्वतंत्रता का आपका अधिकार बताया गया है। टोटल कितने प्रकार के अधिकार हुए अपने पास? छह प्रकार के अधिकार हुए। कितने जी? छह प्रकार के, ठीक। तो आपका क्रम वाइज देखा जाए तो पहला है समानता का अधिकार, फिर स्वतंत्रता का अधिकार दूसरा हुआ, ठीक। यहाँ पे कलर चेंज कैसे होगा, अच्छा चलो ये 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 आपका समानता का अधिकार पहला, ओके, फिर स्वतंत्रता का अधिकार आपका दूसरा, शोषण के विरुद्ध अधिकार तीसरा लेंगे ना, शोषण के विरुद्ध अधिकार तीसरा। उसके बाद आपका धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, कौन सा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार कौन सा है जी आपका चौथा, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार आपका चौथा है। कौन सा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार चौथा। पांचवा है सांस्कृतिक व शिक्षा का अधिकार, छठवां आपका संपत्ति का अधिकार, ठीक, छठवां जो समाप्त हो चुका है, क्या है ये समाप्त हो चुका है आपका। सातवां है जो संवैधानिक अधिकार है, यहाँ बीच में लिखते हैं इसको संवैधानिक अधिकार। तो टोटल इस तरह से कितने अधिकार प्राप्त हैं हमें, टोटल कितने अधिकार प्राप्त हैं, छह प्रकार से। सातवां तो समाप्त हो गया। तो पहला आपका समानता का अधिकार, दूसरा स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा शोषण के विरुद्ध अधिकार, चौथा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, पांचवा संस्कृति व शिक्षा का अधिकार, संपत्ति समाप्त हो गया, संवैधानिक अधिकार लास्ट है। ठीक, टोटल कितने अधिकार हुए आपके, छह अधिकार। छह अधिकार आपको याद होना चाहिए। ओके, ठीक, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीसरा। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखो, अधिकार मैं बताया हूँ, उसका डिटेलिंग हम लोग आगे पढ़ेंगे। आज का वीडियो लंबा हो सकता है, लगभग आधे घंटे से भी ज़्यादा, पैंतालीस मिनट भी हो सकता है, तो सब्रता बना के बैठे और अच्छे से पढ़ें। कोशिश करूँगा मैं सारी चीज़ें आप लोगों को अच्छे से डिटेलिंग बताऊँ। भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकार का संरक्षण संरक्षक कौन है, जो मूल अधिकार के संरक्षक कौन है, इसलिए इस टॉपिक पे ज़्यादा जोर दे रहा हूँ क्योंकि इनसे क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। इस टॉपिक से मूल अधिकार यहीं से ही मेन क्वेश्चन आना स्टार्ट होता है, इसलिए इसको हम लोग दो पार्ट में पढ़ेंगे और डिटेलिंग से पढ़ेंगे। तो क्या है आपका जो मूल अधिकार का संरक्षक किसे माना गया है, भाई सीधी बात है, किसे माना है, न्यायपालिका को। ऑप्शन नंबर सी ऊपर नीचे हो गया है, लेकिन न्यायपालिका याद रखेंगे, न्यायपालिका को आपका मौलिक अधिकार का संरक्षक माना गया है। ठीक, अब ये क्वेश्चन क्या बोलता है, ये क्वेश्चन है कि इसका स्टार्टिंग देखते हैं, सुमिलित कीजिए बोल रहा है ना, क्या है आपका सुमिलित कीजिए। ये अनुच्छेद दिए हुए हैं, अनुच्छेद को आपस में सुमिलित करना है। ठीक, अभी तक हम लोग एक, दो और तीन अनुच्छेद पढ़े, एक, दो और तीन अनुच्छेद पढ़ चुके हैं, है ना, भाग एक और भाग दो में, है ना, नहीं सॉरी भाग एक में ही पढ़े हैं। किसमें, भाग एक में, भाग एक में एक से लेके चार तक कितने अनुच्छेद हैं, चार अनुच्छेद। जो तीन इंपॉर्टेंट है तीनों को बता दिया हूँ, नहीं नहीं देखे हैं तो दूसरा वीडियो इस सेकेंड क्लास में आपका इसको पूरा डिटेलिंग से बताया हूँ। अभी अपन क्या देखते हैं, भाग दो। ठीक, क्या है आपका भाग दो में क्या है, अनुच्छेद पाँच से ग्यारह, अनुच्छेद पाँच से ग्यारह नागरिकता के बारे में बताया है। कोशिश करूंगा कि मैं आपको पूरा याद कराऊं। यहाँ पे क्या है आपका नागरिकता, किसके बारे में, नागरिकता के बारे में बताया गया। अनुच्छेद पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ग्यारह अनुच्छेद यहाँ पे देखेंगे क्योंकि अनुच्छेद से क्वेश्चन आता है, इसीलिए मैं याद करवा रहा हूँ। पांचवा अनुच्छेद में बताया है, पांचवा संविधान लागू होने के समय नागरिकता, क्योंकि नागरिकता ही इसका मेन भाग है, तो नागरिकता जब संविधान लागू हुआ, कब लागू हुआ जी कमेंट कीजिए। संविधान उन्नीस सौ पचास में लागू हुआ, तब के समय नागरिकता। एक छठवां में पाक से आने वाले, पाक से मतलब पाकिस्तान से आने वाले। सातवां भारत से पाक, ये पाक है ना, पान नहीं, भारत से पाक जाने मतलब ये भारत देश है, यहाँ से जब विभाजित हुए ना, जब भारत दो देशों में बटा, पाकिस्तान में भारत, ठीक, तब भारत से पाकिस्तान जाने वाले और पाकिस्तान से भारत आने वाले। साथ में आठ में विदेश में रहने वाले नागरिकों की नागरिकता। अब विदेश में जैसे अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया, वहाँ भी भारतीय लोग रहते हैं, इनको भी नागरिकता दिया गया है। जैसे सुंदर पिचाई है, इनको भारत का नागरिकता है, तो विदेश में रहने वाले नागरिक। नौ नागरिक का नागरिकता का समाप्त, नागरिकता का समापन बताया गया है। फिर नागरिकता का बने रहना बताया है दस में, ठीक। ग्यारह में संसद की नागरिकता के संदर्भ में नियम कानून बनाने की शक्ति, संसद की नागरिकता के संदर्भ में नियम कानून बनाने की शक्ति। इस तरीके से टोटल कितने हम लोग ग्यारह अनुच्छेद याद किए। पाँच में एक बार रिपीट करता हूँ, संविधान लागू होने के समय नागरिकता क्या है जी आपका, संविधान लागू होने के समय नागरिकता। छठवें में पाक से आने वाले, ठीक, सातवां में भारत से पाक जाने वाले, आठवां में विदेश में रहने वाले, नौवां में नागरिकता का समापन समाप्त और दसवां में नागरिकता का बने रहना। ग्यारह में संसद की, किसकी, संसद की नागरिकता के संदर्भ में नियम कानून बनाने की शक्ति बताया। किसकी, संसद की नियम कानून बनाने की शक्ति बताया। कौन से अनुच्छेद में, ग्यारह अनुच्छेद में, ठीक। तो इनके भारत में पांच प्रकार से नागरिकता दिया जाता है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है ना, कितने प्रकार से नागरिकता दिया जाता है, पांच प्रकार से। एक याद रखेंगे जन्म से, दूसरा है आपका वंश या रक्त से, आपका वंश या रक्त देखेंगे जब हमको नागरिकता दिया जाता है हमारा जन्म जन्म प्रमाण पत्र से, नहीं मिला तो हमारे पिताजी के वंश देखेंगे या रक्त देखेंगे, अधिकतर वंश देखा जाता है। तीसरा है पंजीकरण, देखो पंजीकरण हुआ रहता है हमारा, नहीं तो हमारे पिताजी का, ठीक है। चौथा आपका देसीकरण, ठीक है, देसीकरण, और पांचवा आपका भूमिकरण। भूमिकरण से क्या है, भूमि अधिग्रहण, ठीक है, क्या है आपका भूमिग्रहण, भूमि ग्रहण, भूमिग्रहण क्या है, भाई पिताजी के नाम पे, दादाजी के नाम पे जमीन था। इस तरीके से पांच तरीकों से नागरिकता दिया जाता है। क्वेश्चन पूछा जाता है इनमें से कौन सा शामिल नहीं है, तो याद रखेंगे जन्म से, वंश से, पंजीकरण से, देसीकरण और भूमि ग्रहण से हमको नागरिकता दिया जाता है। इस तरीके से टोटल कितने हम लोग अनुच्छेद पढ़ लिए अभी तक, यहाँ पे टोटल ग्यारह अनुच्छेद पढ़ लिए, आपका भाग दो कंप्लीट, ठीक है, ओके जी। अब नेक्स्ट देखते हैं आपका यहाँ पे खाली कर दिया था क्या, आपका भाग तीन आया। कौन सा आपका भाग तीन। भाग तीन में बताया अनुच्छेद बारह से, यहाँ पे बारह से पैंतीस, टोटल बारह से पैंतीस देखेंगे मौलिक अधिकार। अब देखो टोटल में मौलिक अधिकार कितना बताया आप लोगों को, मौलिक अधिकार बताया हूं मैं सात, ठीक होते हैं संविधान में टोटल छह, क्योंकि सातवां को समाप्त किया गया है और सातों को आप लोग याद करते हैं, ठीक, सातों को याद करते हैं। पहला बताया था मैं समानता का अधिकार, अनुच्छेद के साथ याद करेंगे ना, समानता का अधिकार चौदह से अट्ठारह, बोलते चलेंगे चौदह से अट्ठारह समानता का अधिकार। स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस से बाईस, स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस से बाईस। तीसरा शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस से चौबीस, शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस से चौबीस। चौथा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस से अट्ठाईस। पांचवा सांस्कृतिक और शिक्षा का अधिकार उनतीस से तीस। संपत्ति का अधिकार इकतीस में, अनुच्छेद पूछा जाता है ना इकतीस में, इसको कहाँ जोड़ दिया गया है, तीन सौ का में डाला है, ठीक। सातवां छठवां समाप्त, सातवां संवैधानिक उपचारों का अधिकार टोटल बत्तीस में दिए, अनुच्छेद बत्तीस में। टोटल इस प्रकार से हम लोग कितने आपके सात छः, टोटल सात, और ऐसा संविधान में देखा जाए तो छः क्या है मौलिक अधिकार के बारे में एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, ध्यान से सुनिए। समानता का अधिकार बोलिए जी चौदह से अट्ठारह, स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस से बाईस, शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस से चौबीस, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस से अट्ठाईस, सांस्कृतिक और शिक्षा का अधिकार उनतीस से तीस, संपत्ति का अधिकार समाप्त कर दिया इकतीस में, संवैधानिक उपचारों का अधिकार बत्तीस, ठीक। अब आज हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे, आपका समानता के अधिकार को पहले देखते हैं, ठीक है, डिटेलिंग से। एक चौदह से अट्ठारह अनुच्छेद कितना, चौदह से अट्ठारह अनुच्छेद को पूरा डिटेलिंग करते हैं समानता का अधिकार, ठीक। तो देखते हैं अपन समानता का अधिकार, ये है समानता का अधिकार, ठीक। समानता के अधिकार में आपका कहाँ गया ये समानता का अधिकार क्या है आपका, समानता का अधिकार। टोटल कितने अनुच्छेद आपके चौदह से अट्ठारह अनुच्छेद पढ़ेंगे। अनुच्छेद चौदह बोलिए, अनुच्छेद चौदह विधि के समक्ष समानता क्या है, पहले अनुच्छेद याद करेंगे फिर इसका डिटेलिंग देखेंगे। विधि के समक्ष समानता अनुच्छेद चौदह में। अनुच्छेद पंद्रह में बताया है सामाजिक समानता, अनुच्छेद पंद्रह में क्या बताया है आपका सामाजिक समानता, अनुच्छेद पंद्रह में क्या जी सामाजिक समानता। सोलह में लोक नियोजन की समानता, सोलह में क्या बताया है लोक नियोजन की समानता। सत्रह में अस्पृश्यता का अंत है ना, ये अंत है, सत्रह में अस्पृश्यता का अंत, और अट्ठारह में उपाधियों का अंत। टोटल चौदह से अट्ठारह, एक बार रिपीट करते हैं, क्या है जी आपका चौदह में क्या बताया गया है आपका विधि के समक्ष समानता, विधि के समक्ष समानता मतलब भारत के सभी व्यक्ति कानून के समक्ष समान है, चाहे आप हो चाहे मैं हो चाहे कोई भी हो, विधि के समक्ष समान है। एक दो को छोड़ के बताऊंगा, अपवाद है। पंद्रह सामाजिक समानता, सोलह में लोक नियोजन की समानता, सत्रह में अस्पृश्यता का अंत, अट्ठारह में उपाधि का अंत। तो टोटल चौदह से अट्ठारह अनुच्छेद हम लोग याद किए, ठीक। अब उसके बाद देखते हैं आपका इसका डिटेलिंग देखते हैं। ठीक है, अब चौदह में बताया मैं आपका, यहीं पे देखते हैं कहाँ पे, हाँ यहाँ पे। ठीक, चौदह में क्या बताया, विधि के समक्ष समानता। विधि के समक्ष समानता का मतलब क्या है, भारत के सभी व्यक्ति कानून के समक्ष समान होंगे। किनके समक्ष? कानून, मतलब विधि के समक्ष, न्याय के समक्ष समान होंगे। कानून के समक्ष समानता विधि के शासन से, विधि के शासन से प्रेरित है। किससे? विधि के शासन से प्रेरित है। ठीक, तो चौदह में विधि के समक्ष समानता बताया, याद रखेंगे चौदह में विधि के समक्ष समानता। ठीक, चौदह के बाद आपका पंद्रह देखते हैं, सामाजिक समानता। अब सामाजिक समानता क्या है जी, जो हमारे जो धर्म है, है ना, जाति है, मूल वंश है, मूल वंश है, लिंग है, जन्म है, जन्म स्थान, इनके आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा, भेदभाव नहीं किया जाए। सामाजिक समानता, सामाजिक समानता मतलब धर्म, मैं ब्राह्मण हूँ तुम शूद्र हो, ऐसा धर्म में क्या समानता नहीं किया जाएगा, है ना। जाति में भाई छोटी जाति बड़ी जाति ऐसा काम नहीं होगा। मूल वंश, लिंग, जन्म, मतलब इन सभी को आधार मानते हुए भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये सामाजिक समानता में बताया किनको किनको धर्म में, जाति में, मूल वंश, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर एक दूसरे में भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये बता रहा है कौन सा आपका सामाजिक समानता, कौन बता रहा है सामाजिक समानता। ठीक, सामाजिक समानता के बाद अपन सोलह देखते हैं। सोलह है लोक नियोजन में समानता। जो लोक नियोजन में समानता, लोक नियोजन मतलब लोक नियोजन मतलब जो शासन के पद है, मतलब किसी भी भारतीय नागरिक को धर्म, किनके बारे में बता रहा हूँ, धर्म के बारे में, उनकी जाति के बारे में, है ना, वंश, मूल वंश है, लिंग है या जन्म स्थान के आधार पर लोक नियोजन अवसरों में भेदभाव नहीं किया जाएगा। इसमें लोक नियोजन, लोक नियोजन का कहने का मतलब जो सरकारी पद है उसमें भेदभाव नहीं किया जाएगा। ठीक, एक अनुच्छेद इसी का उप अनुच्छेद याद रखेंगे, किसका, सोलह का, सोलह का अनुच्छेद चार चार बता रहे हैं कि इसमें ओ बी सी को, किसको, ओ बी सी को क्या दिया है, आरक्षण दिया है। इसी के तहत ओ बी सी को क्या दिया है, आरक्षण प्रदान किया गया है। ओ बी सी को सोलह चार में ना, पिछड़े वर्ग को क्या है, आरक्षण प्रदान किया गया है सोलह चार में। ये अनुच्छेद पूछता है ना सोलह चार, इसीलिए इसको बताया ओ बी सी को आरक्षण प्रदान किया गया है लोक नियोजन में समानता। ठीक, उसके बाद अस्पृश्यता का अंत सत्रह है आपका, कहाँ गया जी, ये है आपका अस्पृश्यता का अंत। अस्पृश्यता का अंत का कहने का मतलब क्या है जी, बताओ तो क्या है अस्पृश्यता का अंत का कहने का मतलब क्या है।
आपका अस्पृश्यता का अंत देखा जाए तो आपका ये ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है ना, अस्पृश्यता का अंत। देखो भारतीय संविधान में एकमात्र अनुच्छेद है जो सत्रह, जिसके कोई अपवाद नहीं, बाकी सबके अपवाद है, इसका कोई अपवाद नहीं है, ठीक है। अस्पृश्यता उन्मूलन अधिनियम उन्नीस सौ पचपन आया था, कब? उन्नीस सौ पचपन आया था, ठीक। मतलब कि इसमें जो अनुसूचित जनजाति और जो जाति हैं उनके कल्याण के लिए ये अनुच्छेद का है, ठीक है। अस्पृश्यता का अंत। अट्ठारह में उपाधियों का अंत। उपाधि का अंत, जैसे कि कोई भी व्यक्ति अपने नाम के आगे उपाधि नहीं लगा सकता, सिर्फ किसको छोड़कर। देखो अधिकतर देखेंगे तो आदमी अपने नाम के आगे सिर्फ किसको उपाधि लगाता है, एक सैन्य, सैन्य मतलब सेना, जैसे लेफ्टिनेंट जनरल, है ना। शिक्षा क्षेत्र, शैक्षणिक क्या है आपका, शैक्षणिक क्षेत्र, जैसे डॉक्टर, इंजीनियर, इसी की उपाधि लगा सकता है और दूसरी उपाधि नहीं लगा सकता। कोई भी आदमी डॉक्टर की उपाधि लगाएगा, इंजीनियर की उपाधि लगाएगा, टीचर की उपाधि लगाता है, ऐसा क्या आगे में लिखता है क्या? नहीं लिखता अपने नाम के आगे ना। जैसे डॉक्टर क्या संजय शुक्ला ऐसा लिखेगा, है ना, या शिक्षक संजय शुक्ला लिखते हैं, नहीं लिखता, या लेफ्टिनेंट जनरल ऐसा लिखा जाता है। मतलब कि उपाधियों का अंत किया गया है किसके तहत? पहले उपाधि लगाते थे, पहले कैसे सरदार वल्लभ भाई पटेल, है ना, सरदार, तो ऐसा सब उपाधि लगता था, इसी को ख़त्म किया गया है, सिर्फ दो जगह में उपाधि दिया जाता है। इस तरीका से हम लोग समानता का अधिकार को पूरा डिटेलिंग से पढ़ें, ठीक है। अब समानता का अधिकार खत्म, अब देखते हैं क्या है आपका स्वतंत्रता का अधिकार। क्या है आपका स्वतंत्रता का अधिकार? स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस से बाईस में बताया गया, अनुच्छेद उन्नीस से आपके बाईस में स्वतंत्रता का अधिकार बताया गया है, ठीक। डिटेलिंग से बता रहा हूँ, थोड़ा अच्छे से समझना। उन्नीस में बताया गया है, ये व्यक्ति है ना, ये व्यक्तिगत व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार है। क्या है व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार? उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस एक साथ याद रखेंगे। दोष प्राण गिरफ्तारी, दोष प्राण गिरफ्तारी, बोलिए दोष प्राण गिरफ्तारी, एक बार रिपीट कीजिए, दोष प्राण गिरफ्तारी, बीस इक्कीस बाईस, दोष प्राण गिरफ्तारी, दोष प्राण गिरफ्तारी। डिटेलिंग इसलिए चल रहा हूँ क्योंकि डिटेल से पूछा जाता है संविधान में, इसलिए डिटेलिंग चल रहा हूँ, क्लास होगा लंबा, ठीक है। और लास्ट में मैं आप लोगों को कुछ जानकारी दूंगा क्लास के बारे में, क्योंकि संविधान थोड़ा सा क्वेश्चन आते हैं, इसको डिटेलिंग से पढ़ना पड़ेगा। दोष प्राण गिरफ्तारी, ठीक। तो अनुच्छेद उन्नीस में बताया है व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार, बीस में दोष सिद्धि के विरुद्ध संरक्षण, इक्कीस में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार और बाईस में गिरफ्तारी के विरुद्ध संरक्षण। उन्नीस से बाईस स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक।
अब देखते हैं उन्नीस को थोड़ा सा डील करते हैं। उन्नीस में व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार है। इसके दो भाग हैं। एक भाग में बताया गया है कि व्यक्ति कौन कौन से व्यक्तिगत अधिकार है, ठीक है, व्यक्तिगत अधिकार कौन कौन से आपके व्यक्तिगत अधिकार है एक में। दूसरा में बताया गया उन अधिकारों की सीमा बताया गया, उन अधिकारों की सीमा, उन अधिकारों का सीमा बताया है। तो इसमें से ये इंपॉर्टेंट है। पहला को देखते हैं आपका, कहाँ गया जी मार्कर, ये ये आपका अनुच्छेद एक का उपभाग है ना, एक उपभाग में क है, ठीक, क ख ग घ ड च और झ। सर क्या बता रहे हैं मत बोलना, बहुत जानकारी क्वेश्चन आते हैं यहीं से, इसीलिए मैं इसको थोड़ा सा डिटेलिंग से बता रहा हूँ, ठीक है। ये क्या है, उन्नीस का उप है, उपभाग है ना, क और क में ख, एक एक में क है, क ख ग घ ड़ ड़ च, ठीक। तो क्या है पहला देखो, हमें बोलने की स्वतंत्रता है। किसी को बोलने से रोका जाता है क्या? किसी को बोलने से रोका जाता है क्या? नहीं रोका जाता। तो हमें बोलने की स्वतंत्रता है। तो बोलेंगे कहाँ? अब भाई आप बोलोगे तो बोलोगे कहाँ? ऐसा देखा जाए तो बोलोगे कहाँ? आप बोलोगे कहाँ? सम्मेलन में, ठीक है। कहाँ बोलोगे आप? सम्मेलन में। कहाँ बोलोगे आप? इसका डिटेलिंग करूंगा, पहले याद कराना। हमें बोलने की स्वतंत्रता कहाँ? बोलने की स्वतंत्रता है, लेकिन बोलेंगे कहाँ? सम्मेलन में। अब सम्मेलन के लिए क्या चाहिए जी? भाई संघ होना चाहिए ना, संघ बनना चाहिए तभी तो होगा। सम्मेलन जब होगा तो वहाँ पे संघ बनेगा तभी सम्मेलन होगा। अब संघ तो बन गया, अब संघ बनने के बाद भाई आसपास घूमेंगे तब तो संघ का मतलब रहेगा कि संघ बन गया सिर्फ घर ही में बैठे रहे, वैसा नहीं। तो इनको भ्रमण करने की शक्ति है, है ना, भ्रमण। संघ क्या है? भ्रमण कर सकता है। अब भ्रमण कर लिए, अब बहुत चले तो चलने के बाद क्या है, हम थक गए, तो थकने के बाद क्या है, निवास करने की स्वतंत्रता है, मतलब उनको बैठने, निवास, अपना घर बनाने की स्वतंत्रता है। अब भाई घर बनाएंगे, निवास बनाएंगे तो निवास के लिए तो पैसा होना चाहिए, लक्ष्मी होना चाहिए, तो संपत्ति की स्वतंत्रता है। किसकी? संपत्ति की स्वतंत्रता है। अब संपत्ति के लिए क्या चाहिए भाई? पैसा तो ऐसा नहीं लक्ष्मी माता आओ लक्ष्मी माता बोलेंगे तो हाथ में पैसा नहीं आ जाएगा, तो उसके लिए क्या चाहिए? उसके लिए व्यवसाय चाहिए या व्यापार करने की स्वतंत्रता है, ठीक। तो इस तरीके से अनुच्छेद उन्नीस के भाग उपभाग एक में ये ये बताया गया। तो एक बार रिपीट करते हैं, हमें बोलने की स्वतंत्रता है। बोलेंगे कहाँ जी? सम्मेलन में बोलेंगे। सम्मेलन कैसे बनेगा? संघ से बनेगा। अब संघ बन गया, संघ बन गया तो थलहा संघ नहीं रहेगा, उसको भ्रमण कराएंगे, तो घ में भ्रमण करने की स्वतंत्रता है। फिर भ्रमण किए तो थक गए, ज़्यादा पैदल चले तो थक गए, फिर निवास के लिए हमको घर की ज़रूरत है, और घर के लिए लक्ष्मी की ज़रूरत है, संपत्ति के, और संपत्ति के लिए क्या है भाई, संपत्ति ऐसे नहीं आएगा, व्यापार की ज़रूरत है। इस तरीके से लाइन से पढ़ोगे ना तो लाइन से भूलोगे नहीं। ये क ख ग घ आप लगा लोगे, बस याद रखना ये क्रम जो बताया हूँ मैं, ठीक। ये हुआ आपका टोटल क्रम। उन्नीस का, उन्नीस एक का पूरा डिटेलिंग बता दिया, उन्नीस भाग एक। अब देखते हैं उन्नीस के बाद अपन बीसवा देखते हैं। ठीक, क्या है उन्नीस खत्म, यहाँ से उन्नीस से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं इसलिए डिटेलिंग किया ना। उन्नीस के बाद अपन बीस देखते हैं। बीस में क्या है जी आपका दोष सिद्धि के विरुद्ध संरक्षण है। दोष सिद्धि के विरुद्ध संरक्षण है। मान लो कोई अपराधी तब माना जाएगा, मान लो जैसे कि मैं अपराधी तभी माना जाऊंगा जब वर्तमान में, कहाँ पे, वर्तमान में जो प्रचलित कानून का अगर मैं उल्लंघन करता हूँ, किसी कानून का उल्लंघन करता हूँ, तब मैं क्या माना जाऊंगा, अपराधी मानूंगा। और अपराधी को स्वयं के विरुद्ध गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता, स्वयं के विरुद्ध गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। और अपराध के लिए एक ही बार सजा होगा। ठीक, तो तीन बातें यहाँ पे, एक कहाँ गया ये, पहली, दूसरी और तीसरी। पहला बात, वर्तमान में जो कानून है उसका उल्लंघन करने पे, हाँ, दोष दोष ले रहे हैं ना, कोई व्यक्ति अपराधी तब माना जाएगा जब वर्तमान में प्रचलित कानून का उल्लंघन करता है तब। दूसरी बात, वह स्वयं के विरुद्ध गवाही नहीं दे सकता, स्वयं के विरुद्ध गवाही नहीं दे सकता। और एक अपराध के लिए उसे एक ही बार दंड दिया जाएगा। मतलब अगर कोई मर्डर करता है, अगर किसी ने किसी का मर्डर किया तो उसको सिर्फ एक ही बार मर्डर मर्डर के लिए क्या किया जाएगा, उसको अपराध दिया जाएगा। और दूसरा का मर्डर करता है तो उसको और थोड़ी देगा, अपराध की सजा देगा। एक अपराध के लिए एक ही बार उसको क्या दिया जाएगा, दंड दिया जाएगा। इसमें बताया गया इक्कीस में बताया दोष सिद्धि के विरुद्ध संरक्षण। ठीक, तो वर्तमान में जो प्रचलित कानून उनका उल्लंघन करने पे स्वयं के लिए गवाही नहीं दे सकते, एक अपराध के लिए एक ही बार दंड दिया जाएगा। ये फ्लाई मोड है कि नहीं है जी? हाँ है, तो फिर खेला हो जाता, फोन आता तो। ठीक है, अब इक्कीस में देखते हैं। इक्कीस में बताया प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार। क्या बताया? प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार। देखो भारत के संविधान में ना आपको जीवन जीने की स्वतंत्रता है, इच्छा मृत्यु की स्वतंत्रता नहीं है। आपको पता होगा इच्छा मृत्यु की स्वतंत्रता नहीं है। हमें गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार है। क्या है? हमें गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार है। इसी में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता में बताया गया है हमें क्या क्या अधिकार है। हमें थोड़ा सा लंबा होगा, बोला हूँ ना, थोड़ा लंबा होगा। हमें शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है, हमें स्वस्थ रहने का अधिकार है। भाई हमारे स्वास्थ्य के विरुद्ध कोई बोल सकता है क्या? ना सरकार ना तो कोई। ठीक, हमें सोने का अधिकार है। कोई आदमी सोता हुआ उसको गिरफ्तार नहीं किया जाता ना, ये याद रखना। कोई अगर आदमी सोया हुआ तो रात में गिरफ्तार नहीं किया जाता, उसको सुबह ही गिरफ्तार किया जाएगा। फिर उसके बाद आवास प्राप्त करने का अधिकार है, फिर आजीविका प्राप्त करने का अधिकार, आजीविका प्राप्त करने का अधिकार है। ये प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के तहत बताया गया है। ठीक, इक्कीस में बताया। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, थोड़ा सा दिमाग में लेके चलना। बाईस में बताया गया है, बाईस तो और भी इम्पोर्टेंट है। ठीक, बाईस तो और भी इम्पोर्टेंट है, गिरफ्तारी के विरुद्ध संरक्षण। अब देखो आपको गिरफ्तार किस कंडीशन पे किया जाएगा, गिरफ्तार किस कंडीशन पे किया जाएगा, एक तो कारण बताना, ठीक, दूसरा है चौबीस घंटा, ठीक, क्या है चौबीस घंटा, तीसरा आपको वकील। तीन कंडीशन है गिरफ्तारी के विरुद्ध संरक्षण में। कैसे कारण, कारण क्या है, अगर आपको गिरफ्तार कोई अगर पुलिस कर रहा है तो कारण बताएगा, बेवजह आपको गिरफ्तार नहीं करेगा, बिना कारण बताए नहीं। दूसरी चौबीस घंटा मतलब आप अगर आपको अगर गिरफ्तार कर लिया ना तो चौबीस घंटे के अंदर न्यायालय में प्रस्तुत करेंगे वो, कितने चौबीस घंटे मतलब एक दिन का समय लगेगा, एक दिन में वो न्यायालय में प्रस्तुत करेगा, ठीक। और न्यायालय में प्रस्तुत करने के बाद आपको वकील रखने का अधिकार दिया जाएगा, ठीक, आप वकील रख सकते हैं, नहीं है तो खुद आप पेशी कर सकते हैं, लेकिन वकील रखने का अधिकार बताए गिरफ्तारी के विरुद्ध संरक्षण में। कौन कौन सा कारण, चौबीस घंटा और वकील रखने का अधिकार आपको है, ठीक है, वकील रखने का अधिकार आपको दिया गया है। इस तरीके से लगभग हम लोग आपका स्वतंत्रता का अधिकार को पूरा डिटेलिंग से कितने दो पढ़ लिए, एक समानता का अधिकार, एक आपका स्वतंत्रता का अधिकार, कितना बाईस भाग तक पूरा याद करवा चुका हूं मैं, कितना बाईस भाग तक, ठीक। आप लोग साथ ही साथ पढ़ते चले। अब बाईस के बाद अपन कल पढ़ेंगे क्या, बाईस तो पढ़ ली, कल पढ़ेंगे धार्मिक स्वतंत्रता, शोषण, ये सब चीज़ों को नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। अभी क्या है ऑब्जेक्टिव सॉल्व करते हैं इनका। देखो अब इनका ऑब्जेक्टिव है आपसे बनेगा क्या है, देखो संविधान के अनुच्छेद उन्नीस, क्या बोल रहा है, उन्नीस के संदर्भ में निम्नलिखित का सही क्रम बताइए, ठीक, उन्नीस के संदर्भ में। अब देखो सही क्रम बताना है ना, उन्नीस उन्नीस बताया हूँ, हमें क्या है बोलने की स्वतंत्रता है, है ना, बोलेंगे कहाँ जी, सम्मेलन में बोलेंगे, बोलेंगे। और सम्मेलन के बाद हमको क्या है, सम्मेलन में कहाँ, संघ में बोलेंगे। और संघ क्या है, संघ क्या है आपको, संघ क्या है जी, संघ कैसे बनेगा, भ्रमण करेंगे तभी तो बनेगा। अब भ्रमण करने के बाद आप क्या करेंगे, भ्रमण करने के बाद आप थक जाएंगे तो निवास, और निवास के लिए संपत्ति की जरूरत है घर बनाने के लिए, और घर संपत्ति कैसे आएगा, व्यापार से आएगा। तो इनका क्रम पूछा है, क्वेश्चन वही पूछा है। देखो वाक मतलब बोलने की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति है एक, ठीक है। दूसरा उसके बाद क्या है हमें सम्मेलन, सम्मेलन कहीं पे है क्या, फिर निवास है, भ्रमण है, सभा है। सभा मतलब वही सम्मेलन बनाने की, तो एक, फिर चार, फिर संघ है क्या कहीं पे, संघ है पाँच, ठीक। संघ के बाद भ्रमण, भ्रमण है क्या तीन, है ना। और फिर निवास, निवास दो में है, निवास दो, फिर आपका वित्तीय उपजीविका व्यापार, ठीक वही बात है, व्यापार करने की स्वतंत्रता लास्ट आपका छः। तो एक चार पाँच, देखो कहीं पे है क्या, एक चार पाँच तीन दो छः, तो ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा। इस तरीके से क्वेश्चन, यहाँ से क्वेश्चन आते ही आते हैं, इसलिए मैं इसको डिटेलिंग से बताया हूँ, आप लोग याद करना इसको।
ठीक, अब नेक्स्ट है स्वतंत्रता का अधिकार के संदर्भ में सुमिलित कीजिए अनुच्छेद उन्नीस के तहत। देखो उन्नीस का में क्या बताया हूँ मैं, हमें बोलने की स्वतंत्रता है। ठीक, क्या हो जाएगा, क का दो, तो क का दो, ए का दो कहीं कहीं पे है क्या, ऑप्शन बी और डी में है। ठीक, उसके बाद बी ऑप्शन में क्या बताया है, ख में, ख में क्या बताया हूँ जी मैं आपको, ख में हम लोग पढ़े थे कि हम बोलेंगे कहाँ, बोलेंगे कहाँ जी, सम्मेलन में बोलेंगे जी, बताया हूँ ना, बोलेंगे कहाँ भाई, ऐसे तो चिल्लाते नहीं रहेंगे, पागल बोल देंगे, कहाँ बोलेंगे, सम्मेलन में। तो बी का एक देखो कहीं पे है क्या, बी का एक कहीं पे है क्या, नहीं है। बी का एक है क्या कहीं पे है, नहीं है। ठीक, तो ये ऑप्शन थोड़ा सा मिसमैच है, ऊपर नीचे हुआ है, आगे पीछे हो गया है, कोई बात नहीं, अपन देखते हैं। चलो दो मिनट ना, ये क्या है, ऐसा नहीं रहना चाहिए था, वो वैसा होना चाहिए था। देखो ये क्या है आपको उन्नीस है, ये क्वेश्चन गलत है थोड़ा सा, है ना, ऐसा मिला लेते हैं हम इसको, कहाँ जी आओ, तो ऐसा अगर मिलाते हैं उन्नीस एक का कहाँ हमें वाक की स्वतंत्रता है, बोलने की स्वतंत्रता है। ख कहाँ है, हमें क्या है आपका सम, संगम बनाने की स्वतंत्रता, मतलब सम्मेलन बनाने की स्वतंत्रता है, है ना, सम्मेलन बनाने की स्वतंत्रता है, क्या है आपका सम्मेलन बनाने की स्वतंत्रता है। फिर यहाँ पे ग में क्या है, हम सम्मेलन कहाँ बनाएंगे, आपका शांतिपूर्ण, दो मिनट दो मिनट सॉरी, हाँ, एक का क्या है, वाक अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है। ख में बताएं हमें शांतिपूर्ण सम्मेलन करने की स्वतंत्रता है, ये होगा इसका। ग में हम हमें संगम बनाने मतलब संघ बनाने की, और घ में अबाध आरचना, अबाध आरचना मतलब क्या है, हमको भ्रमण करने की स्वतंत्रता है। तो इसका आंसर देखते हैं, अगर ए का क्या है चार आ रहा है, चार कहीं पे है, ए का ए का दो, ए का दो देखो, ए का दो है, ए बी में है और डी में, ठीक। और ख का देखो चार, ख का चार किस में, सिर्फ डी में, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक, एक बार रिपीट करता हूँ, कंफ्यूज मत होना। आपका क का किस क्या है आपका वाक बोलने की स्वतंत्रता है। ख में हम कहाँ बोलेंगे, सम्मेलन में। घ में संघ बनाने की स्वतंत्रता है, ग ग ग में, और घ में है आपका क्या है आबाद संरचना, संरचना मतलब घूमने की स्वतंत्रता है, भ्रमण करने की। संरचना मतलब क्या, संचरण यार, संचरण, संचरण क्या है आपका? संचरण, अबाध संचरण करने की स्वतंत्रता, संचरण मतलब भ्रमण करना। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान किस संवैधानिक प्रावधान को आपातकाल में भी निलंबित नहीं किया जा सकता? किसको नहीं किया जा सकता? निलंबित नहीं किया जा सकता। अनुच्छेद इक्कीस को आपके जब आपातकाल लगता है, आपातकाल क्या है जी, उसको हम लोग आगे डिटेलिंग करेंगे। आपातकाल तीन सौ उनसठ में बताया गया है। आपातकाल में क्या अपन अनुच्छेद इक्कीस को क्या नहीं कर सकते, समाप्त नहीं कर सकते। अनुच्छेद इक्कीस और अनुच्छेद बीस को समाप्त नहीं किया जा सकता। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर आठवां। आठवां क्या बोलता है, संविधान, भारत के संविधान में अन्य पिछड़ा वर्ग मतलब ओ बी सी के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है। अब ये चार ऑप्शन है, चारों में से आप लोग कमेंट करके बताइए, क्योंकि इतना मैं चिल्ला चिल्ला कर आप लोगों को बताया हूँ, आंसर सही होना चाहिए। ठीक, नेक्स्ट है, विधि के समक्ष समानता व विधि का समान संरक्षण संविधान के किस अनुच्छेद में बताया है? विधि के समक्ष समानता कौन से अनुच्छेद में बताया हूँ जी? अनुच्छेद चौदह सबसे बनना चाहिए। नेक्स्ट है आपका, संविधान के किस प्रावधान द्वारा अस्पृश्यता उन्मूलन किया गया? देखो क्वेश्चन सीधा अनुच्छेद से ही पूछा उठा के ना। अस्पृश्यता किसमें बताया हूँ? अनुच्छेद सत्रह में बताया हूँ। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारतीय संविधान के अंतर्गत बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख जारी करने की शक्ति किसके पास? हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे ये बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख जारी किसके पास है, किसके पास है जी। ये जब हम लोग नेक्स्ट पढ़ेंगे इसका डिटेलिंग बताऊंगा ना, तो आपको समझ में आ जाएगा किसके पास है आपका जो बंदी प्रत्यक्षीकरण क्या है आपका बंदी बंदी प्रत्यक्षीकरण करने की शक्ति जो सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय को है, किनको है? न्यायालय को है, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सूचना का अधिकार कब बना? सूचना का अधिकार दो हज़ार पाँच में बना। कब बना आपका? दो हज़ार पाँच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मौलिक अधिकार को भारत के संविधान का आत्मा की संज्ञा किसने दी है? बताया हूं मैं, किसने दी है जी। जब हम लोग क्या पढ़ रहे थे आपका प्रस्तावना पढ़ रहे थे तो आत्मा के बारे में बताया था। आत्मा प्रस्तावना को आत्मा किसने कहा है और भारत मौलिक अधिकार को भारत के संविधान की आत्मा किसने कहा है? आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। किसने? आपके भीमराव अंबेडकर ने। और प्रस्तावना को आत्मा किसने कहा है कमेंट करके बताइए, क्योंकि आप लोग पढ़ चुके हैं। जो सूचना का अधिकार है, जो सूचना का अधिकार कौन सा अधिकार है? एक वैधानिक अधिकार है। कौन सा अधिकार है सूचना का अधिकार जी? एक वैधानिक अधिकार है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार नहीं है? मूल अधिकार देखो, संवैधानिक उपचार का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस में, समानता का अधिकार बताया हूं मैं, ठीक, चौदह से अट्ठारह शांतिपूर्ण तरीके से एकत्रित होने का अधिकार है, लेकिन संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार नहीं है। कौन सा संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार नहीं है? याद रखेंगे, संपत्ति का अधिकार को आपके चौवालीसवें संविधान संशोधन पूछा जाता है उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर मतलब उन्नीस सौ अठहत्तर चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर। देखो चार चार को प्लस करेंगे, चार और चार प्लस करेंगे तो कितना होता है आठ, आठ यहाँ पे है, आठ यहाँ पे, ऐसे याद रखेंगे। ठीक, इसको अनुच्छेद तीन सौ का में संपत्ति के अधिकार को जोड़ा गया है, शामिल किया गया है। ये क्वेश्चन पूछ सकता है, संपत्ति का अधिकार पहले कौन से अनुच्छेद में था? इकतीसवें अनुच्छेद में था। कौन सा? इकतीसवें अनुच्छेद में था। ठीक, तो यहाँ पे आज हम लोग टोटल कितने क्वेश्चन देखे आपके पंद्रह, कितने जी पंद्रह मोस्ट एमसीक्यू के क्वेश्चन देखे। ये क्लास वन था, इसके बाद क्लास सेकंड भी रहेगा, इसमें हम लोग और इसका डिटेलिंग जो बाकी अनुच्छेद बचे हैं, बाकी अधिकार बचे हैं, उनको पूरा डिटेलिंग से वहाँ पे पढ़ेंगे। हो सकता है तीसरे क्लास में भी चला जाए, लेकिन ये यहाँ से क्वेश्चन आते हैं इसीलिए इसको लंबा पढ़ रहे हैं। ओके, अच्छा, आप लोगों को बोला था मैं कुछ जानकारी दूंगा क्लास के बारे में, आ गया मार्कर जी, ये क्या है क्लास के बारे में, क्या है आपका क्लास के बारे में जानकारी देना चाह रहा था मैं कि हर रविवार को आपका टेस्ट होता है, पता है सब लोग टेस्ट दिलाते हैं, अभी आठवां टेस्ट था। और हर सोमवार को क्या होता है आपका सीजी का करंट का क्लास होता है, सीजी करंट क्लास होता है, आप सबको पता है सीजी करंट का क्लास होता है हर सोमवार को। बाकी दिन होता था आपका बाकी क्लास चलता था रेगुलर, लेकिन अब बुधवार और शुक्रवार, कब? बुधवार और शुक्रवार को ही सिर्फ संविधान का क्लास होगा। संविधान का क्लास बुधवार और शुक्रवार को ही संविधान का क्लास, बाकी दिन गैप रहेगा। इसीलिए दो दिन सिर्फ क्लास होगा, क्योंकि संविधान थोड़ा सा समझने लायक चीज़ है और यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। इसको मैं ऐसा बीस मिनट पच्चीस मिनट में नहीं ख़त्म करूँगा। देखो बाकी वीडियो था, बाकी जो पढ़े थे इसमें बीस मिनट पच्चीस मिनट में हम लोग क्वेश्चन क्वेश्चन ख़त्म कर लेते थे, लेकिन इसको मैं थोड़ा सा डिटेलिंग से आप लोगों को पढ़ाऊँगा। एक बार पढ़ोगे फुर्सत रहेगा लाइफ टाइम। इसीलिए ये क्लासेस जो है एक घंटा पैंतालीस मिनट ऐसा का रहेगा, ठीक है, ऊपर रहेगा। इसलिए इसमें मैं सिर्फ बुधवार को पढ़ूंगा और इसके लिए मेरे को कंटेंट तैयार करने के लिए थोड़ा सा समय लगेगा, इसलिए बुधवार और शुक्रवार को सिर्फ क्लास रहेगा। अभी ये तीसरा क्लास है, लगभग इसको हम लोग अट्ठारह से बीस क्लास जाएगा ना, क्योंकि संविधान लंबा है। अट्ठारह से बीस क्लास में संविधान का चैप्टर खत्म हो जाएगा। क्वेश्चन आते हैं और पुलिस भर्ती है तो एकदम घुमा के नहीं देगा, लेकिन जो बता रहा हूँ उतने ही आप सफिशिएंट अगर पढ़ोगे तब। तो याद रखेंगे सिर्फ अब बुधवार और शुक्रवार को ही क्लास होगा, ठीक, बुधवार और शुक्रवार को। और जैसे कल क्लास क्यों नहीं हुआ था, कल क्लास नहीं होने का कारण ये था कि कई लोग मेरे को फ़ोन किए, सर ये यूट्यूब है, ठीक है, यूट्यूब का स्क्रीन है, यहाँ पे स्क्रीन में आपका इधर इधर ब्लैक ब्लैक आता है, इतने बस में दिखता है, तो यहाँ पे नहीं दिखता। इसके लिए मैं थोड़ा सा देख रहा था कैसे बनाना है क्या है साउंड का भी, इसीलिए थोड़ा सा क्लास नहीं हो पाया। अब रेगुलर बुधवार और शुक्रवार को होगा, ठीक। और संडे को आपका जो टेस्ट होगा उसमें टेस्ट पहले से अलग होगा। पहले से अलग मतलब अब चार ऑप्शन रहेंगे, उन चारों ऑप्शन का पूरा डिटेलिंग करेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे। जैसे मान लो ये ऑप्शन है उपचार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार आंसर है, तो बाकी जिन तीन ऑप्शन है तीनों का भी डिटेलिंग देखेंगे चौथे के साथ, ठीक। तो आज का वीडियो हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। आज का सेशन कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो दो चार अपने फ्रेंड को क्या कर दीजिए जी, शेयर कर दीजिए, और जो नए हैं चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद साथियों।